नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आपके पास में कोई भी Samsung का मोबाइल फ़ोन है और Samsung के मोबाइल फ़ोन से गैलरी से आपका कोई भी photo video delete हो जाता है या फिर आप खुद से ही किसी photo video को डिलीट कर देते हैं, तो अगर आपका जो भी डिलीट हुआ photo video को वापस आप रिकवर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको लाइव प्रूफ रिकवर करके दिखाने वाला हूं। जैसे कि यहाँ पर मैं अपनी गैलरी को ओपन कर लेता हूं और यहाँ पर आप सबसे टॉप पे टुडे लिखा हुआ है यहाँ पर देख सकते हो। अभी मैं यहाँ पर दो वीडियो डिलीट करूंगा और साथ ही दो फोटो भी डिलीट करूंगा। इसको मैं रिकवर करके भी दिखाऊंगा कि आपके मोबाइल फोन में वो कौन सी सेटिंग है, उस सेटिंग में जाना है, उसके बाद में आपका जो भी photo video delete हुआ है वो वापस आसानी से रिकवर हो जाएगा। तो चलिए यहाँ से मैं इन दोनों वीडियो को अब मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इन दोनों फोटो को मैं कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर मैं डिलीट के बटन पर क्लिक करके यहाँ पर मैंने इसको डिलीट कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिर्फ एक वीडियो ही है और दो, दोनों फोटो मैंने डिलीट किया वो भी डिलीट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको बैक करके एक बार प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिएगा अभी एक वीडियो ही है। जो मेरा वीडियो दो डिलीट हुआ, दो फोटो, उनको रिकवर करने के लिए आपको कौन सी सेटिंग में जाना है, तो यहाँ पर आपको थ्री लाइन मिलेगा। हो सकता है कि आपको यहाँ पर थ्री लाइन ना मिले और यहाँ पर मिले, यहाँ पर थ्री डॉट मिल रहा है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पर आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिल जाएगा। ये आप अपनी गैलरी में ढूंढ लीजिएगा, ऊपर नीचे कहीं पर भी मिल सकता है क्योंकि अलग अलग मॉडल होता है Samsung में, तो थोड़ा बहुत आप एडजस्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैं क्लिक कर लूंगा। जैसे इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ट्रेस का ऑप्शन आ रहा है। हो सकता है कि आपको यहाँ पर डायरेक्ट ट्रेस का ऑप्शन न मिले, सेटिंग पे क्लिक करना, सेटिंग के अंदर जाकर आपको मिल सकता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ से मैं ट्रेस के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूं। तो यहाँ पर आप देख लीजिए लेटेस्ट मैंने दो यहाँ पर फोटो मैंने डिलीट किया था और मैंने कई सारे वीडियो यहाँ पर डिलीट किए, वो भी यहाँ पर शो कर रहा है। तो चलिए मैं अभी जो लेटेस्ट मैंने डिलीट किया मैं उसी को वापस रिकवर कर लूंगा। आपको बता दूं कि यहाँ पर आपने तीस दिन के अंदर जो भी photo video delete किया होगा वही आप रिकवर कर सकते हैं। तीस दिन से ज्यादा हो जाएगा तो वो photo video आपका रिकवर नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रिस्टोर का बटन मिलेगा, तो इसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए, आपकी गैलरी में ये फोटो वीडियोस वापस आ जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको बैक करके दिखा देता हूँ कि ये photo video वापस आ गए। चलिए मैं दोबारा ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो इस प्रकार से Samsung में डिलीट हुए photo video को आप आसानी से रिकवर कर सकते हैं।